दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे एक Indo Anglian writer Toru Dutt की लिखी हुई एक पोएम अ Casurina Tree. दोस्तों, ये बहुत ही फेमस पोएम है, Toru Dutt भी बहुत फेमस हैं। Toru Dutt ने दोस्तों इस पोएम को लिखा था जब वो अब्रॉड में थी, फ्रांस या इटली में, तब लिखा था। वो अपने चाइल्डहुड के बारे में इस पोएम में बताती हैं, बहुत हद तक ये ऑटोबायोग्राफिकल टोन में लिखी गई है। और दोस्तों इसके अलावा इसको हम एक ओड भी कह सकते हैं क्योंकि इसमें एक ट्री को, Casurina Tree को ग्लोरीफाई किया है Toru Dutt ने। दोस्तों Toru Dutt को बहुत हद तक जॉन कीट्स, जो ब्रिटिश लेट रोमांटिक पोएट थे, जॉन कीट्स, उनके साथ कंपेयर किया जाता है क्योंकि उन्हीं की स्टाइल में ये लिखा करती थी बहुत हद तक। और दूसरा दोस्तों, इनकी भी प्री मेच्योर डेथ हो गई थी जॉन कीट्स की तरह, बल्कि जॉन कीट्स से भी कम उम्र में ये गुजर गई थी, 21 साल की उम्र में। जॉन कीट्स की 24-25 साल की उम्र में डेथ हुई थी। इतनी कम उम्र होने के बावजूद, प्री मेच्योर डेथ होने के बावजूद दोस्तों इन्होंने बहुत सारे लैंग्वेजेस जैसे फ्रेंच, संस्कृत, बंगाली और इंग्लिश, सब लैंग्वेजेस का ज्ञान एक तरह से प्राप्त कर रखा था। ये, ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं।
Our Casurina Tree, हमारा Casurina Tree. Casuarina दोस्तों एक ऐसा पेड़ होता है जो ऑस्ट्रेलिया में ज़्यादा उगता है, यानी कि एक ऑस्ट्रेलियन ट्री है जो बहुत जल्दी बढ़ता है और इसकी टहनियाँ आपस में जुड़ी रहती है, जिससे ये घोड़े की पूंछ की तरह लगता है। जिस टाइप का पेड़ होता है ये। तो ये पोएम के अंदर Toru Dutt ने उस Casurina Tree की तारीफ़ की है। जब वो अपनी खिड़की से बाहर देखती है तो ये ट्री उनको एक सुकून सा देता है, एक सुकून सा देता है। वो अपने बचपन के दिनों को याद करती है जो उस पेड़ के नीचे उन्होंने बिताए थे Toru Dutt ने, अपने भाई बहनों के साथ, अपने सिबलिंग्स और दोस्तों के साथ में। तो ये पेड़ उनको सुकून देता है। ये एक ओड की फॉर्म में लिखी हुई पोएम है, इसमें 5 स्टेंजा हैं। तो दोस्तों बहुत लंबी पोएम है, ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं। तो इस पोएम की शुरुआत करती है Toru Dutt like a huge python, एक बड़े से अजगर की तरह। पाइथन का मतलब एक अजगर टाइप का, एक बड़े से अजगर की तरह वाइंडिंग राउंड एंड राउंड, एक बेल गोल गोल लिपटी हुई है। The rugged trunk, एक भद्दे से ट्रंक पर, यानी कि एक पेड़ के तने पर, एक भद्दे से तने पर। रग्ड का मतलब भद्दे से और ट्रंक का मतलब तना। इंडेंटेड डीप विद स्कार्स, मतलब, मतलब वो जो बेल अजगर की तरह लिपटी हुई है उस पेड़ पर, उससे क्या है कि डीप निशान पड़ गए हैं उस पेड़ पर। Up to its very summit near the stars, इस लाइन का मतलब है कि वो बेल जो वो इस पेड़ के ऊपर तक जाती है, टॉप तक, स्टार्स तक, तारों तक उसकी ऊंचाई है। क्रीपर क्लाइंब, यानी कि वो बेल, क्रीपर का मतलब होता है बेल, वो बेल चढ़ती है। In whose embraces bound no other tree could live, इस लाइन का मतलब है कि अगर इस क्रीपर ने किसी और पेड़ को इस तरह से जकड़ा होता तो शायद वो पेड़ जिंदा नहीं रह पाता। बट ग्लैलेंटली, लेकिन इस पेड़ की हिम्मत तो देखो, The giant wears the scarf, ये एक जायंट की तरह, इस पेड़ को एक जायंट कहा है दोस्तों, एक बहुत बड़ा, इसके साइज को बताने के लिए कहा है कि इस जायंट ने, इस पेड़ ने उस बेल को एक स्कार्फ की तरह पहन लिया है। And flowers are hung in crimson cluster all the boughs among, और फ्लावर्स गहरे लाल क्लस्टर्स में, क्लस्टर्स का मतलब झुंड में, सभी टहनियों पर लटके हुए हैं। Whereon all day are gathered bird and bee, जहां पर उस पेड़ पर पूरा दिन, ऑल डे, बर्ड्स और मधुमक्खियां इकट्ठी होती हैं। And oft at nights the garden overflows with one sweet song, और रातों में अक्सर वो गार्डन स्वीट सॉन्ग से ओवरफ्लो होने लगता है। That seems to have no close, और ऐसा लगता है ये सॉन्ग जो है कभी ख़त्म नहीं होगा। Sung darkling from our tree while man repose, इस लाइन का मतलब है कि जब लोग सोते हैं, वाइल मैन रिपोज, तब अंधेरे में ये सॉन्ग हमारे पेड़ से आता है, हमारे ट्री से आता है। I hope आपको फर्स्ट स्टैंजा समझ में आया होगा। दूसरे स्टैंजा की तरफ बढ़ते हैं। आगे पोएटेस लिखती है, when first my casement is wide open thrown, कि सुबह सब सुबह जब मेरी खिड़की पहली बार खुलती है तो रोज़ एट डॉन, सुबह सुबह, my eyes delighted on it rest, मेरी आंखें इस डिलाइटेड ट्री पर रुक जाती है जिसे देखकर मुझे सुकून मिलता है। समटाइम्स, कभी कभी, एंड मोस्ट इन विंटर्स, सर्दियों में, ज़्यादातर सर्दियों में, ऑन इट्स क्रेस्ट, यानी इसके ऊपर, इस पेड़ के ऊपर, सबसे ऊपर, क्रेस्ट का मतलब सबसे ऊंचाई पे, a grey baboon sits statue like alone, ऊपर की तरफ एक ग्रे कलर का बबून आकर एक स्टैचू की तरह बैठ जाता है। बबून एक टाइप का बंदर जैसा दिखने वाला जानवर होता है। वॉचिंग द सनराइज, और सूरज को उगते हुए देखता है। वाइल ऑन लोअर बोज, और नीचे की तरफ जो टहनियां हैं उन पर, his puny offspring leaps about and play, यानी कि नीचे की टहनियों पर उसके प्यूनी यानी कि छोटे बच्चे, ऑफ स्प्रिंग, ऑफ स्प्रिंग का मतलब बच्चे उछलते खेलते रहते हैं। लीप अबाउट एंड प्ले का मतलब उछलते कूदते रहते हैं। And far and near kokilas hail the day, और कोयल हर जगह पर इस नए दिन को वेलकम करती है। हेल का मतलब वेलकम करना। And to their pastures wend our sleepy cows, और हमारी गायें जो काउज हैं वो नींदों में अपने पास्चर्स की तरफ जाती है, यानी कि चारागाह की तरफ जाती है चरने के लिए। And in the shadow on the broad tank cast, इसका मतलब है कि उस पेड़ की शेडो इतनी बड़ी है कि उसकी छाया बड़े से वाटर टैंक पर पड़ रही है। बाय that हॉ ट्री, जो कि उस पुराने से पेड़ के पास में है।
So beautiful and vast the water lily spring like snow, like snow enmassed. मतलब इस ट्री के पास में इतना बड़ा और ब्यूटीफुल बर्फ की ढेर की तरह वाटर लिली का भी ढेर है। एनमास्ड का मतलब है ढेर। अब इस ट्री को इतना खूबसूरत तरीके से डिस्क्राइब करने के बाद पोएटेस बोलती हैं, but not because of its magnificence, dear is the Casuarina to my soul. इसका मतलब है कि ऑफकोर्स ये Casurina Tree बहुत ही खूबसूरत है, लेकिन इतना खूबसूरत होने की वजह से, इत-, इसकी इतनी खूबसूरती की वजह से ये मेरे दिल के इतना करीब नहीं है। Beneath it we have played, बल्कि इसके नीचे हम लोग खेले हैं। मैं, मेरा बचपन बीता है इस पेड़ के नीचे। बेनीथ का मतलब नीचे। दो ईयर्स में रूल, हालांकि उस बात को सालों बीत चुके हैं अब। O sweet companions loved with love intense, for your sakes shall the tree be ever dear. यहाँ पर पोएटेस Toru Dutt अपने फ्रेंड्स से, अपने भाई बहनों से कह रही है, ओ कंपेनियंस, ओ स्वीट कंपेनियंस, कि, कि मैं तुम्हें बहुत प्यार करती थी, इसलिए इस पेड़ से तुम्हारी यादें जुड़ी हुई है, इसलिए मैं इस पेड़ को भी बहुत प्यार करती हूँ। तो हमेशा इस पेड़ के लिए मेरा प्यार बना रहेगा तुम्हारे लिए, स्वीट कंपेनियंस, यानी कि मेरे प्यारे भाई बहनों, मेरे दोस्तों। ब्लेंड विथ योर इमेजेस, तुम्हारी इमेजेस जो हैं उसमें घुल मिल गई है। जब हम यहाँ पर खेला करते थे, it shall arise in memory, और वो मेमोरी इतनी स्ट्रांग है कि तुम सब यहाँ से इतना दूर हो, किसी दूसरी दुनिया में चले गए हो, फिर भी वो मेमोरी की इमेजेस मेरे दिमाग में है, और तब तक ये इमेजेस मेरे दिमाग में रहेगी till it hot tears blind my eyes, जब तक मेरे गर्म आंसू मेरी आंखों को ये चीज़ भुलवा नहीं देते। What is that dirge like murmur that I hear, कि ये कैसी रोने की सी आवाज़ है। डर्ज लाइक का मतलब रोने की सी आवाज़ है जो धीरे धीरे मुझे सुनाई पड़ रही है। Like the sea breaking on a shingle beach, ऐसे लग रहा है जैसे एक बीच पर जिधर पत्थर वगैरह पड़े हैं, छोटे छोटे कंकर वगैरह, उस पर समुद्र का पानी गिरकर टकरा रहा है। It is the tree lament, वो पेड़ रो रहा है, एक्चुअली वो पेड़ रो रहा है, वो पेड़ के रोने की आवाज़ है। एंड एरी स्पीच, इसका मतलब है कितनी भयानक आवाज़ में रो, रो रहा है, जैसे कोई मैसेज देने की कोशिश कर रहा हो। That हैपली, जो शायद to the unknown land में रीच, ज़रूर किसी अननोन लैंड में जाएगा, वो अननोन लैंड जहाँ पर पोएटेस के दोस्त चले गए हैं। वो पेड़ की जो रोने की सी आवाज़ है, वो पेड़ भी रो रहा है Toru Dutt के कंपेनियंस की डेथ पर। आगे फिर से उस अननोन लैंड की बात करती है Toru Dutt, अननोन कि वो लैंड अननोन है, yet well known to the eye of faith, लेकिन उसे वो लोग अच्छे से जानते हैं जिनको उस पर विश्वास है। Uh, I have heard that wail far far away in the distant lands. यहाँ पे पोएटेस बोलती हैं कि मैंने इस रोने की आवाज़ को, इस वेल को बहुत दूर दूर तक बहुत दूर दूर तक सुना है। By many a sheltered bay when slumbered in his cave and water wraith, बहुत सी जगहों पर किसी दूर दराज के इलाके में ऐसा लगता है जैसे वो पेड़ मुझसे बात कर रहा हो। And the waves gently kissed the classic shore of France and Italy, तो वेव्स ने जेंटली, लहरों ने gently classic shore of France and Italy को किस किया। मैं ये लाइनें क्लियर कर देता हूँ थोड़ी सी और, कि जब गुफाओं में, जब केव्स में वाटर रेत शांति छाई हो, तो वेव्स ने, लहरों ने जेंटली, अ, फ्रांस और इटली के, अ, क्लासिक शोर्स को किस किया। यानी उस वक्त बिल्कुल शांति छाई हुई थी, उस वक्त ज़्यादा शोर शराबा नहीं था, बिल्कुल शांति से वेव्स ने फ्रांस और इटली के शोर्स को किस किया। और बीनीथ द मून, इस मून की लाइट के नीचे, when earth lay tranced in a dreamless swoon, जब इस धरती पर पूरी तरह से शांति छाई हुई थी, तब मैंने उस पेड़ की वो सुनी है। And every time the music rose, और जब जब वो म्यूज़िक बजता था, every time before my inner vision rose a form sublime, तो मेरे इनर विजन, अंतरात्मा के अंदर एक, एक फॉर्म उस म्यूज़िक के साथ उभर कर आता था। दाई फॉर्म ओ ट्री, और वो फॉर्म होती है तुम्हारी, उस ट्री को बोल रही हैं Toru Dutt यहाँ पर। As in my happy prime I saw thee, जब मैंने अपने बचपन में, जैसा मैंने अच-, अपने बचपन में देखा था तुमको। In my own loved native clime, यानी कि क्लाइम का मतलब क्लाइमेट, यानी कि मेरा खुद का अपना नेटिव क्लाइमेट, यानी कि इंडिया की बात कर रही है यहाँ पर, बंगाल में जब वो रहती थी तो उस क्लाइमेट में, आ, मैंने जैसा तुमको देखा था वैसा ही, वैसी ही फॉर्म मेरे अंदर उभरती है। देयरफॉर, और इसलिए I fain would consecrate a lay unto thy honour, मैं फेन का मतलब खुशी से, और इसलिए मैं खुशी से वुड कॉन्सिक्रेट, तुमको एक तरह से अर्पण करना चाहूँगी एक लिरिक्स, एक लिरिक, ले का मतलब लिरिक, अनटू दाई ऑनर, तुम्हारे सम्मान में, और इसलिए मैं खुशी से तुम्हारे लिए एक पोएट्री या फिर कुछ लिरिक लिखना चाहूँगी। Tree beloved of those, O tree तुम उनके बिलवड थे, who now in blessed sleep for a repose, मतलब कि तुम उनके बिलवड थे, मतलब अपने भाई बहनों की बात कर रही हैं यहाँ पे Toru Dutt, कि उनके बिलवड थे जो अभी ब्लेस्ड स्लीप यानी कि सो चुके हैं, फॉर ए रिपोज सदा के लिए सो चुके हैं, ए का मतलब सदा के लिए, रिपोज का मतलब सो चुके हैं। Dearer than life to me alas were they, कि वो मेरे भाई बहन मेरे लिए मेरी लाइफ से भी ज़्यादा मतलब प्यारे थे। Mayst thou be numbered when my days are done with deathless trees like those in Borrowdale. अब दोस्तों यहाँ पर दो लाइनें, इन दो लाइनों का मतलब यह है कि तुम्हें भी, उस ट्री को बोल रही है Toru Dutt कि शायद तुम्हें भी मेरे मरने के बाद में, Toru Dutt बोलती है कि मेरे जब दिन ख़त्म हो जाएंगे उसके बाद में तुम्हें भी गिना जाएगा उन डेथलेस, डेथलेस ट्रीज़ के साथ, उन अमर पेड़ों के साथ जो बोरोडेल में है। दोस्तों यहाँ पर, यहाँ पर इस पोएम के ज़रिए Toru Dutt इस पेड़ को अमर बना देना चाहती है, जैसे विलियम वर्ड्सवर्थ ने बोरोडेल में you trees के साथ किया था। You trees को पहले कोई जानता भी नहीं था, जब विलियम वर्ड्सवर्थ ने अपनी पोएम में उनका जिक्र किया तो वो अमर हो गए एक तरह से, उसको जानने लगे लोग। तो Toru Dutt भी इस पेड़ के साथ में ऐसा ही कुछ करना चाहती हैं, इस पेड़ को अमर बनाना चाहती हैं अपनी लिरिक के ज़रिए, अपनी पोएम के ज़रिए। Under whose awful branches lingered pale fear, trembling hope and death and the skeleton and time the shadow. ये सब चीज़ें जो हैं उन पेड़ों की अफुल ब्रांचेस के नीचे काम नहीं करती। मैं तुम्हें वैसा बना देना चाहती हूँ। And the weak the words. हो सकता है मैं जो ये कविता लिख रही हूँ, ये जो पोएम लिख रही हूँ, वो वीक हो, कमज़ोर हो। That would thy beauty fain, O fain rehearse, may love defend thee from oblivion curse. लेकिन जो भी लिख रही हूँ वो दिल से लिख रही हूँ, तुम्हारी ब्यूटी से खुश होकर लिख रही हूँ, और लेकिन मेरा प्यार तुम्हारे लिए वीक नहीं है। म-, यहाँ पोएट उस ट्री से कह रही है कि मैं दुनिया को तुम्हें भुलाने नहीं दूंगी, क्योंकि तुम्हारे साथ मेरे अपनों की यादें जुड़ी हुई है, तो तुम्हें भूला नहीं जाएगा। ऑब्लिवियन कर्स का मतलब है भुलाने वाला कर्स, उससे मैं तुम्हें डिफेंड करूंगी। तो I hope आपको ये पोएम समझ में आई होगी दोस्तों। आज की वीडियो में बस इतना ही।